तो बड़ी खबर उत्तर प्रदेश से आ रही है जहां अब्दुल्ला आजम खान की बिधान सबा सदस्ता रद्ध हुई है बड़ी खबर आपको बता रहे है जहां अब्दुल्ला आजम की सीट को रिक्त घोशित किया गया है तो बिधान सबा सचिवाले ने रिक्त घोशित क बड़ी खबर आपको उता रहे हैं जहां आजम खान के बेटे अब्दुल्ला की विधाई की चिनी है साथी दो साल की सजा के बाद सदस्ता रद की गई है तो बड़ी खबर आपको उता रहे हैं जहां सपार नेता आजम खान के बेटे अब्दुल्ला आजम की विधाई की चल तो आजम खान के बाद बेटे अब्दुल्ला की मुश्कले भी बड़ती हुई नजर आ रही है अब्दुल्ला की विधाय की चुनी है साथी दो साल की सजा के बाद सदस्ता रद की गई है तो अब स्वार टाडा सीट पर फिट से चुनाब होंगे विधान सभा सुचिवाले की तरफ से अधिसुचना जारी कर बताए गया है कि स्वार टाडा सीट जो है वो रिक्त कर दी गई है अब चुनाब आयोग इस सीट पर दो वारस से चुनाब कर आएगा बड़ी खबर आपको उता रहे हैं जहां सपा निता आजम खान के बेटे अब्दुल्ला आजम की विधाय की चली गई है उनकी स्वार टाडा सीट पर फिर से चुनाब होने जा रहे हैं अब्दुल्ला आजम की विधान सबा सदस्तार रद्ध हुई है अब्दुल्ला आजम की सीट को रिक्त गोशित किया गया है तो विधान सबा सच्वाले ने आपको दादे की सीट को रिक्त गोशित किया है तो अब्दुल्ला आजम की विदानसवा सदस्ता रद हुई है अब्दुल्ला आजम की सीट को रिक्त घोशित किया गया है तो इसी कवर पर अधिक जानकरी के लिए हमारे साथ यूपी चैनल स्टेड हैड वकास वारसी जी जुड़ चुके हैं वकासी अगर बात करें तो जिस तरह से आजम खान की मुश्किलें बड़े हुई थी अब ऐसे में हम देख रहे हैं कि उनके बेटे की मुश्किले भी यहां बढ़ती हुई नजर आ रही है क्योंकि हम देख रहे हैं कि उनके बेटे की अब ङधाय की छिनी है, साती जो सीट है, सुआर सीट है, हम देख रहे हैं भिकल्न पेझे हैं अगे क्या कुछ विकल्ब बच्चते हैं, अब्दल्ला आजम के पास? देखे उदे आपका सवाल बहुत लाजमी है कि आगे विकल्ब क्या बचता है आजम खान परियार के पास तो कि अभी कुछी मेंचे पहले हम सबने देखा कि मुहमद आजम खान की सदस्टा रद की गई और मुहमद आजम सां की सदस्टा रद होने के बाद विकरम सैनी जो मुझसर नगर खताली शे विदायक थे बीजीपी के उनकी सदस्टा रद हुई और अब अभ्दल्ला आजम की सदस्टा रद होते हुए ऐसा लग रहा है कि किसी इसकूल के बच्चों का रिस्टिकेशन हो रहा हो मतलब विदान सबा और विदान पालिका के विदायकों को जिस तरीके से रिस्टिकेट किया रहा है छेचे साल के लिए तो आप बिलकुल सभी सवाल है आपकर कि इनके आगे का फ्यूचर क्या है और उदे मैं आपको बताना चाहूंगा कि आजम खान और आजम खान के परिवार के लिए जिस कम्यूनिटी के मुस्लिम कम्यूनिटी के यह ने नेता माना जाता है एक बहुत आम छवी इनकी बनी है पिता पुत्र की आप तोर से पिता की मौमद आजम खान की कि वो जब सत्ता में रहते हैं जब ताकत में रहते हैं तो वो ताकत के नशे में चूर हो जाते हैं और आपने लोगों से बद्जबानी करने लगते हैं। यह आप आम जन्मानत से उतरपदेश के आम मुसल्मानों से अगर बात करेंगे। तो आपको दस में साथ लोगों का प्रिव्यू उनके बारे में उनके बारे में ऐसी ही मिले की। तो जिस तरह से भारत जोड़ो यातरा में राहूल गांदी ने साथ पे निकल के लोगों से मिलके अपनी बॉडी लैंग्वेज अपना पूरा एक पॉलिटिकल जो उनका अट्राक्शन था उसको चेंज किया लोगों की नजर में। मैं समझता हूं कि मुहमद आजम खान और उनके पुत्र को ये अब लाजमी है कि वो लोगों से मिले और जिन लोगों पर उनकी जो है पब्लिक इमेज उनकी खराब थी उसको सही करने का समय आ चुका है वकाज जी आप से समझ चाहेंगे हमारे दर्सक भी ये समझ चाहेंग इस सपा को भी एक बड़ा जटका मिला इससे बिल्कुल सही कह रहे हैं अपोजिशन में समाजवादी पार्टी है 111 विदायकों के साथ समाजवादी पार्टी के पोजिशन में आई थी जिसमें पहले मुहमद आजम खान की सदस्ता रद हो गई एक विदायक उनका कम हो गय आज दूसरा विदायक अब्दुल्ला आजम उनी का बेटा उसकी सदस्ता भी रद हो गई और गिंती में दो विदायक उनके समाजवादी पार्टी के कम हो गए आपने पूछा किस आरोग में ये सदा होई है तो ये मैं आपको बता दू और आपके माद्म से अपने घर्शकों को ये बता दूँ कि 2008 में अतर प्रदेश में जब मायवती सरकार थी 2008-E00 में वेश्टर उत्रप्रदेश में पश्चमी उत्रप्रदेश में एक जगा पड़ती है थ혜लायच यहां पर एक मामूली सा ज Fr. अपवोजी में जनोंतेरित, मॉहम्म준 आजम कान समाजवादी पार्ठी की पस्फमी उत्रप्रदेश के कट्वर किसी इशूपे बसपा सरकार के दोरान और वहां पे एक ट्राफिक जाम हुआ था जिसमें सरकार ने इन पॉलिटिकल नेताओं के खिलाफ लोगों के खिलाफ उगदमा लिखा था जिसमें अबदुल्ला आजम को कल दो साल की सजा मुरादवाद नियाले से सुनाई कही है तो अगर हम प्राक्टिकल एननिसिस पे बात करें अबदुल्ला आजम के इस मामले में सदस्ता रद होने की तो मैं समझता हूँ कि अगर इमानदारी से इस पे अपना व्यू रखा जाए अपनी बात रखी जाए तो अबदुल्ला आजम एक युवा पॉलिटिशन है बहुत ज जिस तरह से यहां विदायकों को रिस्टिकेट किया जा रहा है और अगले च्छे साल तक अब्दुल्ला आजम और उन्हें पिता दोनों ही हर चुनाओं से बाहर रहेंगी यह ना यह विदा विदायक वालिका का हिस्सा बन सकते हैं ना ही लोग्सभा का चुनाओं कोई भी अब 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 दुद्ला आजम और उनके पिटा की जो परिशानिया है उससे उन बयानों का कि शरोकार कोई मदब नहीं मिलना है उन दोनों को आज की और चाहूंगा हम ने यह देखा है कि जब आजम खान तैडनी तो चाहिए सपा में इस तरह की बात चल रही सपाही जो है बोसायों को सपोर्ट नहीं कर이लें कर रहे हैं नेता यह वोegt मिलने मिलने का तुछ कि महरत को मुद्ध को कई कर दो मृंपote महमद आजम खांस समाजवादी पाटी का मुस्लिम कर रही है कई नेता जो है वो आजम खान से मिलने नहीं जा रहे हैं देखे मिलने मिलाने का तो मैंने अभी आपको बताए कि लोट-पुट मौमद आजम-खान समाजवाधी पार्टी का मुस्लिम चेहरा रहे आज से नहीं सन्बाथ नवे से जब बाबरी मस्जिद का विद्व में सबसे बड़ा नाम उबर के सामने आए और कई करीब देड़ दो साल के वक्षे में मौमद आजम खान ने जेल भी काटी उस दोरान और बड़ा संगर्च किया उत्रप्रदेश की मुस्लिम कम्यूनिटी के लीडरिशिप के लिए मौमद आजम खान इकलोता नाम हुआ करते लेकिन जो राजनीत उत्तरप्रदेश और देश में आज जिस पाटन पर हो रही है तो आप और हम क्या जनता भी सीड़ा साफ समझ रही है संदेश कि मौमद आजम खान का जो रवया था और जो स्टाचर था समाजवादी पार्टी के अंदर आज वो नहीं बचा जी वकाज करें तो आजम खान की मजबूत पकड़ थी उनके बेटे की यह मजबूत पकड़ थी ऐसे में अगर सीट की बात की जाये तो आने वाले समय में किसके पक्ष में नतीजे जाते हो नजर आएंगे क्या एक सहानुभूती जो है आजम खान को मिलतुई नजर आएगी या यह सी सीट से वो हते और विदान सवाइवा चुनाँ लड़ने के लिए अपनी सीट खोड़ी उन्होंस एक व्यक्ति को अपने विषेश को जो उनके संपर का व्यक्ति ता उसको लोगसवा का भी उप्चुनाऌ ललबाया तिर विदान सभा'll की जब उनकी सअबस्ता रामपूर सदर की कैंसल होती है इसी तरीके से जैसे आज उनके बेटे की हुई है तब भी उन्होंने उस उप्चुनाओ में अपने ही मन पसंद एक ही व्यक्ति को जिसको लोकसभा उप्चुनाओ का उप्चुनाओ लरवाया उसी को विदानसभा उप्चुनाओ लरवाया तो जब तक ये परिवार और मैं कहूंगा मौम्मद आजम खान ये व्यक्ति विशेश की राजनीत करते रहेंगे तो ये नुक्सान जो इनका अल्रेटी पॉलिटिकल नुक्सान हो चुका है इस नुक्सान की भरताई भी नहीं हो पाईगे भारती जन्ता पार्टी वाद दुबारा सुवार सीट पे जहां उफचना होना है अब्दुल्ला आजम की सीट पे वहां भारती जन्ता पार्टी पर उसे जीत दर्श कर लेगे अगर मौम्मद आजम खान की स्काटरजी नहीं बदली मैं दर्शकों को बताना चाहूंगा मौम्मद आजम खान के बहुत सारे सैसले समाजवादी पार्टी प्रमुक अखलेश यादो बाकी अन्य पार्टी निताओं के मुकाबले में जादा मानते हैं क्योंकि मौम्मद आजम खान का एक डर जब यह सरकार में रहते हैं तो इनका आजम यह बताते थे कि रखा रहता था उपर की जेव में और वो इनका इस्तिफा होता था कि किसी भी बात पे जब यह रूड जाते थे तो मौममद आजम का मशूर थे कि वो अपना इस्तिफा पार्टी प्रमुक को पेश कर दिया करते थे वगास जी धनवाद आपने हमारे दर्शकों को जान कर दी उसके लिए धनवाद आपका तो बता दे कि अब एक बार फिर से आजम खान परिवार की मुश्कले बढ़ते होई नजर आ रही है अब्दुला आजम की विदान सबा सदस्ता रद होई है अब्दुला आजम की सीट को रिक्त घोशित किया गया है विदान सबा सचीवाले ने सीट को रिक्त घोशित किया है बड़ी कवर आपको उता रहे है